आदर्निय प्रधान मंत्री जी, आदर्निय संस्कृती मंत्री, समस्, मुख्य मंत्री और कैबनेट मंत्रीगण, श्रीमती विजय राजे सिंधिया के परिवार से उपस्थित सभी सम्मानित सदस्य एवं अन्य विशिष्ट अतितिगण, आप सभी का आज इस सुब अफशर पर हार्दिक स्वागत है, महान शक्षित श्रीमती सिंधिया साद्गी और करुणा की मूर्ती थी, भारतिय राजनिती में उनके अनमोल योगदान को यादगार बनाने के लिए भारत सरकार आज उनके सम्मान में एक स्मृती सिक्का जारी क कर रही है, इस अफसर पर संस्कृती राज मंत्री आदर्निय श्री प्रहलाद सिंगी पटेल से आग्रह है कि आप अपने संबोधन के साथ कारक्रम का शुभारंब करें, आदर्निय संस्कृती मंत्री पूज राज माता विजय राजे सिंधिया जी की जन्म सताप जीवर्स के कून होने के इस सुख और सरकार ने सो रुपे का इसमती सिक्का जारी करने करने ने दिया था, इस अफसर पर हमारे दूर्दर से इवं संकल्प के धनी मानी प्रधान मंत्री जी के द्वारा इस प्रधान की क्या हम सब के लिए औरों के उन गर्व का इच्षण है मैं मानी प्रधान मंत्य जी का संस्क्रती मंत्रा लै इवं मेरी ओच स्वागत इवं अभी नंदन खित्ता हूं देश के राज्यों से सो से अधिक स्थानों से पूज राजमता साब का सानथ पाने वाले मह सानभाव जुड़े हैं इसकाइचर में मानी सिर्ण अधिकारियों का स्वागत करता हूं हम बाकिसाली हैं इराजमता साब का हमारी पीड़ी के सानथ हमारी पीड़ी को सानथ दिमला उन छणों को हम सभी साथी कभी भला नहीं सकते राजमता देगे पास धन पद और प्रतिष्ठा सक्तुस था लेकिन एहंकार सुन ममत्त से भरा सहज सरल सौम जीवन ही उनकी पहचान है जो भी मिला वह उनसे प्रवावित हुए नहीं रह सका मैंने पारस पत्थर तो नहीं देखा पर राजमता को देखके लगता था कि वे कारीकरता से मिलती थी तो उसमें अपने इसने से उस्साह और उर्जा भर देती थी और वह कारीकरता सुच्चता की राजनीती का नित्त तो उस कारीकरता की जीवन का संकल्क हो जाता था मुझे आज भी इसम्रण है पहली बार 1987 में हमारी एक विसाहल रही की सखलता के बाद जब उन तक यह समचार पहुचाए गए वो अख़वारों के मध्यम से पहुचे थे कि सायद कुछ लोग बिड़र टिकेट आये होंगे वो प्लांच समचार थे हम लोग जो अपनी बात कह रहे थे तो उनकी प्रेम की डांट हमने सुनी लेकिन जबाब हमारे पास यही था लेकिन नाना जी वहां पहुंचे और उनने जो बात को सपस्ट किया वही डांट उस ममत तुमारे प्रेम में बदल गई और हम सबके सिर पर वो प्रेम का हाथ ऐसा फेरा गया वो ममत आज भी हमारी पूरी टीम भूल नहीं सकती और इसे मैं मानता हूं कि ऐसे गर्तितों को उतके प्रती भारत सरकार ने जो फैसला किया विशेशकार आदर्णिय प्रधान मंत्री जी ने जो सवसर प्रती उपस्तिती दिये मैं फिर से उनका स्वागत करता हूं और अभिनेंदन करता हूं और प्रारतन करता हूं कि उस सक्के को जारी करने की किर्पा करें धन्यवाद सर अब मैं आदर्णिये प्रधान मंत्री जी से सादर अनुरोद करता हूँ कि वे श्रीमती विजया राजे सिंधिया की स्मिती में सिक्का जारी करके कारकरम को यादगार बनाएं आदर्णिये प्रधान मंत्री आदर्णिये प्रधान मंत्री जी से आग रहे है कि आप इस सुवावसर पर अपने अभिभाशन से हम सभी को प्रितार्थ करें नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सभी सहयोगी गण अलग-अलग राज्यों के राजपाल स्री मुख्यमंत्री गण देश विदेश से जुड़े राजमाताब विजया राजे सिंधिया जी के प्रसंसक एवं परिवार के सदस्या उनके सनेही और मेरे प्रिय भाईयों और भेनों आज यहां इस कारकम में आने से पहले मैं विजराजी की ये जिवनी को जरा खंगाल रहा था कुछ पन्नों पर मेरी नेजर गई उसमें एक प्रसंग है एकता यात्रा का जिसमें उन्होंने मेरा परिचे गुजरात के युवा नेता नरेंद्र मोधी के तौर पर करवाया है आज इतने वर्षों बाद उनका वही नरेंद्रा देश का प्रधान सेवक बन कर उनकी अनेक स्मृत्यों के साथ आज आपके सामने है आपको पता होगा जब कन्या कुमारी से कश्मीर एक यात्रा का प्रारंभ हुआ था डॉक्टर मुल्डी मुनर जोसी जी के नेत्रूत में और मैं व्यवस्था देखता था राज माता जी उस कारकम के लिए कन्या कुमारी आई थी और बाद में जब हम स्रीनगर जा रहे थे तो जम्मू में बिदाई देने भी आई थी और उन्होंने लगातार हमारा होसला बुलंद किया था तब हमारा सपना था लाल चौक में तरंगा चान जंडा फेराना हमारा मकसद था धारा 370 से मुक्ति मिल जाएं राज माता जी ने उस यात्रा को विजाई दी थी जो सपना था वो पूरा हो गया आज जब मैं पुस्तक में और भी चीज़े देख रहा था पुस्तक में एक जगह उन्होंने लिखा है एक दिन ये शरीर यहीं रह जाएगा आत्मा जहां से आई हैं वहीं चली जाएगी सुन्य से सुन्य में स्मृतियां रह जाएगी अपनी इन स्मृतियों को मैं उनके लिए छोड़ जाऊंगी जिन से मेरा सरोकार रहा है जिनकी मैं सरोकार रही हूँ आज राज माता जी जहां भी है हम सब को देख रही है हमें आशिरवात दे रही है हम सभी लोग जिनका उनसे सरोकार रहा है जिनकी वो सरोकार रही है उनकी सेवा उनके वादसले को अनुभो करने का सौभागी मिला है आज उनके परिवार के उनके निकट समंदी इस कारकम में है लेकिन उनके लिए हम सब हर देशवासी उनका परिवार ही था राज माता जी कहती भी थी मैं एक पुत्र की नहीं मैं तो सहस्त्रों पुत्रों की माँ हूं उनके प्रेम में आकंठ डुबी रहती हूं हम सब उनके पुत्र पुत्रियाई ही है उनका परिवारी है और इसलिए यह मेरा बड़ा बहुत बड़ा सोभाग्य है कि मुझे राज माता विज्याराजे सिंधिहाजी की स्मृति में सो रुपिये के विशेष मारक सिक्के का विमोचन करने का अवसर मिला है हाला कि मैं खुद को आज बंधा हुआ मैसूस कर रहा हूँ बहुत बंधा हुआ मैसूस कर रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि अगर कोरोना महामारी नहीं होती तो आज इस कारकम का स्फरूप कितना बड़ा कितना भव्य होता है लेकिन ये बाग मैं जरूर मानता हूँ जीतना मेरा राजबाता साब के साथ संपर रहा है कारकम भव्य तो नहीं कर पा रहे हैं लेकिन एक कार्यकम दिव्य जरूर है उसमें दिव्यता है साथियों पिछली शताब्दी में भारत को दिशा देने वाले कुछ एक व्यक्तित्वों में राजमाता विजया रजे सिंधिया भी शामिल थी राजमाता जी केवल वाच्छलने मूर्ती ही नहीं थी वो एक निरनायक नेता थी और कुछल प्रशासक भी थी स्वतंत्रता अंदोलन से लेकर आजादी के इतने दसकों तक भारती राजनेती के हर एहम पड़ाव की वो साक्षी रही आजादी से पहले विदेशी वस्त्रों की हुली जनाने से लेकर आपातकार और राम मंदिर अंदोलन तक राज माता के अनुभवों का व्यापक विस्तार रहा है हम सभी जो उनसे जुड़े रहे हैं जो उनके करीबी रहे हैं वो उनने भली भाती जानते हैं उनसे जुड़ी बातों को अच्छी तरह जानते हैं लेकिन ये भी बहुत जरूरी है कि राज माता की जीवन यात्रा को उनके जीवन संदेश को देश की आज की पीड़ी भी जाने उनसे प्रेणा ले उनसे सीखें इसलिए उनके बारे में उनके अनुभवों का बारे में बार बात बात करना आवशक है कुछ दिन पहले मन की बात कारकम में मैंने बहुत विस्तार से उनके स्नेह पर चर्चा की थी विवा से पहले राज माता जी किसी राज परिवार से नहीं थी एक सामार ने परिवार से थी लेकिन बिवा के बात उन्होंने सब को अपना भी मनाया और ये पाठ भी पढ़ाया कि जन सेवा के लिए राज किये दाईत्वों के लिए किसी खास परिवार से मैं जन में लेना ही जरूरी नहीं होता कोई भी साधारण से साधारण व्यक्ति जिनके भीतर योग्यता है पतिभा है देश सेवा की भावना है वो इस लोग तंत्र में सत्ता को भी सेवा का माध्यम बना सकता है अब कल्पना कीजिए सत्ता थी संपत्ती थी सामर्थ था लेकिन उन सबसे बढ़कर जो राजमाता की अमानत थी वो थी संसकार सेवा और स्नेह की सरीता ये सोच यादर उनके जीवन के हर कदम पर हम देख सकते हैं इतने बड़े राजगराने की मुख्या के रूप में उनके पास हजारों कर्मचारी थे भव्य महल थे सभी सुवी धाय थी लेकिन उनों ने सामान ने मानवी के साथ गाउं गरीब पे साथ जुड़कर जीवन जीयां उनके लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया राज माता ने ये साबित किया कि जन प्रतिनिद्धी के लिए राज सत्ता नहीं जन सेवा सबसे महत्वपून है वो एक राज परिवार की महरानी थी राजासा ही परंपरासी थी लेकिन उन्होंने संगर्ष लोग तंत्र की रक्षा के लिए किया जीवन का महत्वपून कालखन जेल में बिताया हापात काल के दोरान उन्होंने जो जो सहा उसके साक्षी हम में से बहुत से लोग रहे हैं इमरजंसी के ही दोरान तिहाड जेल से उन्होंने अपनी बेटियों को चिठी लिखी थी संभवता उशाराजे जी वसुंद्रा जी यसोद्रा जी उन्हों सब को यह चिठी याद होगी राज मातारे जो लिखा था उसमें बहुत बड़ी सीख थी उन्होंने लिखा था अपनी भावी पीडियों को सीना तान कर जीने की प्रेणा मिले इस उदेश से हमें आज की विपदा को धार्य के साथ जेलना चाहिए राष्ट के भविश के लिए राज माता ने अपना वर्तमान समर्पित कर दिया था देश की भावी पीडि के लिए उन्होंने अपना हर सूख त्याग दिया था राज माता ने पद और प्रतिष्ठा के लिए न जीवन जिया न कभी वो राजनीती का रास्ता चुना ऐसे कई मोके आए जब पद उनके पांस तक सामने से चल करके आए लेकिन उन्होंने उसे विनम्रता के साथ ठुकरा दिया एक बार खुद अटलिया रिवाजपाई जी और लाल कृष्णा अडबाणी जी ने उनसे बहुत आगर किया था कि वो जनसंग की अध्यक्ष बन जाएं लेकिन उन्होंने कारकरता के रूप में ही जनसंग की सेवा करना स्फिकार किया अगर राजमाताई जी चाहती तो उनके लिए बड़े से बड़े पत तक पहुंचना मुश्किल नहीं था लेकिन उन्होंने लोगों के बीच रहकर गाव और गरिब से जुड़े रहकर उनकी सेवा करना पसंद किया साथियों हम राजमाता के जीवन के हर एक पहलू से हर पल बहुत कुछ सिख सकते हैं उनकी कई ऐसी कहानिया हैं जीवन की सातत्य पूर्ण घटाएं हैं जो उनसे जुड़े रहे लोगों को बताते रहें एकता यात्रा का ही एक और किस्सा है जब वो जम्मू में थी तो दो नए कायरकरता भी उनके साथ थे राजमाता दूसरे कायरकरता का कभी कभी नाम भूल जाती थी तो बार बार पहले कायरकरता से पूछती थी कि तुम गोलू हो ना और दूसरे साथी का क्या नाम है वो अपने छोटे से छोटे साथियों को उनके नाम से जानना पहचाना पसंद करती थी साथ के लोग कहते भी थे कि आप क्यों नाम की इतनी चिंदा करती है आप बस आवार लगा दीजिए लेकिन राजमाता उन्हें जवाब देती थी कि मेरे कारकरता मेरी मदद कर रहे हैं और मैं उन्हें पहचानू तक नहीं ये तो ठीक बात नहीं होगी मुझे लगता है कि सामाजिक जीवन में अगर आप हैं फिर चाहें आप किसी भी दल से किसी भी पार्टी से हो सामानने से सामानने कारकरता कि प्रती ये सोच, ये भाव, हम सभी के मन में होना ही चाहिए, अभिमान नहीं, सम्मान, ये राज नीती का मुल मंत्र, उन्होंने जी करके दिखाया है, साथियों, राज माता, उनके जीवन में अध्यात्म का अधिश्ठाम था, अध्यात्मिक्ता के साथ उनका जुडाव था, साधना, उपासना, भक्ती, उनके अंतर मन में रची बसी थी, लेकिन जब वो भगवान की उपासना करती थी, तो उनके पूजा मंदीर में एक चित्र भारत माता का भी होता था, भारत माता की भी उपासना, उनके लिए वहसी ही आस्था का भी शह था, मुझे एक बार, उनसे जुड़ी एक बात कुछ साथियों ने बताई थी, और मैं जब उस बात को याद करता हूँ, मुझे लगता है मैं भी आपको बताऊँ, एक बार वो पार्टी के कारकेम में मथुरा गई थी, स्वाभा भी था, कि भार राजमाता बांके विहारी जी के दर्सन करने भी गई, मंदिर में उन्होंने बांके विहारी जी से जो कामना की, उसका मर्म समझना बहुत आवश्चक है, राजमाता ने तब भगवान कर्ष्ण से प्रार्फना करते हुए क्या कहा, हम सब के लिए राजमाता के जीवन को समझने के लिए बहुत बड़ी काम आने वाली है, वो भगवान कर्ष्ण के सामने खड़ी हैं, बड़े भक्ती भाव से खड़ी हैं, आध्यात्मिक चेतना जग चुकी है और वो भगवान कृष्ण के सामने क्या प्राफशना करती हो कहती है हे कृष्ण ऐसी बांसुरी वजाओ ऐसी बांसुरी वजाओ कि पूरे भारत के सब नर नारी फिर से जागूरूत हो जाए आप सोचिए अपने लिए कोई कामना नहीं की जो चाहा देश के लिए चाहा जन जन के लिए चाहा और वो भी चेतना जगाने की बात की जो कुछ भी किया देश के लिए किया एक जागूत देश एक जागूत देश के नागरीक क्या कुछ कर सकते हैं वो ये जानती थी समझती थी आज जब हम राज माता जी का जन्व शताब्दी मना रहे हैं पुननता की और हैं तो हमें संतोष है कि भारत के नागरीकों की जागरूती को लेकर उनकी जो कामना थी बांके बिहारी में उनकी जो प्रार्थना थी वो आज लग रहा है कि धरतार धरातार पर चेतना के रूप में अनुबव हो रही है बीतों वर्षों में देश में जो अनेकों परिवर्थनाए है जो अनेकों अभ्यान और योजनाएं सफल हुई है उसका आधार ये जन चेतना है जन चागरुती है जन अंदोलन है राज माता जी के आशिरवात से देश आज विकास के पत पर आगे बढ़ रहा है गाउं, गरीब, दलीत, पीडीत, शोशीत, बवन्चीत, महिलाएं आज देश की पहली प्रात्मित्ता में है नारी शक्ति के बारे में तो वो विशेश तोर पर कहती थी कि जो हाथ पालने को जुला सकते हैं, वो विश्व पर राज भी कर सकते हैं आज भारत की यही नारी शक्ति हर छेत्र में आगे बढ़ रही हैं, देश को आगे बढ़ा रही हैं आज भारत की बेटियां फाइटर जैर्स उड़ा रही हैं, नेवी में उद्यक, उद्यक की भुमिकाओं में अपनी सेवाएं दे रही हैं आज तीन तलाक के खिलाप कानून बना कर देश ने राज माताजी की उस सोच को, नारी शसक्ति करण के उनके प्रयास को और आगे बढ़ाया है देश की एकता अखंता के लिए, कश्मीर, भारत की एकता का सपना के लिए उन्होंने जो संगर्ष किया, जो प्रयास किया, उसका प्रणाम आज हम देख रहे हैं आर्टिकल 370, खत्म करके देश ने उनका भावत बड़ा सपना पूरा किया है, और ये भी कितना अध्भुत संयोग है, कि राम जन्म भूमी मंदिर निर्मान के लिए, उन्होंने जो संगर्ष किया था, उनकी जन्म शताब्दी के साल में ही, उनका ये सपना भी पूरा हु कि जब अडवानी जी सोमनात से अयुध्या की आत्रा के लिए चले थे, और राजमाता साथ उस कारकम में रहें, ये हम सब की भी इच्छा थी, और राजमाता जी भी चाहती थी, कि ऐसे महत्रपुन अवसर पर उनका होना चाहिए, लेकिन कठिनाई ये थी, उन समय नवरात नवरात्री में अनुष्ठान करती थी, और वो जिस स्थान पर अनुष्ठान करती थी, वहाँ पूरा अनुष्ठान के समय छोड़ती नहीं थी, तो राजमाता साहब से जब मैं बात करा था, उनका देखो भाई, मैं तो नहीं आ पाऊंगे लिए कि मुझे आना जरूर है, तो मैंने का रास्ता बताईए, उन्होंने का मैं पूरी नवरात्री के लिए ग्वालियर से निकल करके सोमना जाकर के रहना चाहती हूँ, और वहीं पूरी नवरात्री करूगी, और वहीं से जब नवरात्री के धर्म्यानी ही यात्रा का प्रारव हो रहा है, तो वहीं मैं क अगर कंए शरीक हो जाओगी। और राजमाता जी का वह उपास भी बड़ा कठी रहता था। मैं उस समय नया-नया राजनीती में आया था, एक कारकरता के रूप में ववस्ता ही देखता था। मैंने राजमाता साथ की स्वोमनाच की ववस्ता समभली। और वो समय था जब मुझे राजमाता साप के अती निकट आने का आउसर मिला था और मैंने देखा था कि उस समय उनका पूरी पूजा पूरा नवरात्री का उनका अनुष्ठान एक प्रकार से ये आयोध्या रथियात्रा को और राम मंदिर को समर्पित कर दिया था उन्होंने वो सारी चीजे में अपने आखों से देखी थी साथियों राजमाता विजया राजे सिंध्याची के सपनों को पूरा करने के लिए हम सभी को मिलकर इसी गती से आगे बढ़ना है ससक्त सुरक्षित सम्रुद्ध भारत उनका सपना था उनके इस सपनों को हम आत्म निर्भर भारत की सभलता से पूरा करेंगे राजमाता की प्रेणा हमारे साथ है उनका अश्रिवाद हमारे साथ है इनी शुपकामनाओं के साथ मैं आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं और राजमाता साहब ने जिस प्रकार का जीवन जीया है कल्पना कीजिए आज एक तैसिर का अध्यष बन जाता है ना उसका भी मिजाज क्या बन जाता है और राजमाता इतने बड़े घराना इतनी बड़ी सब्ता संपति सबके बात जिन्होंने के निकट का देखा है क्या नमरता थी क्या विवेट था क्या सवस्कार थे जीवन को प्रेणा देने वाले हैं आए हमारे नई पीडी के साथ इन बातों की चर्चा करें और मुद्दा सिर्फ किसी राजनीतिक दलका नहीं है यह हमारी आने वाली पीडियों के लिए है आज भारत सरकार का यह सवभाग्य है कि हमें राजमाता जी के सम्मान में इसी का देश के स काम ने रखने का आउसर मिला है मैं फिर एक बार राजमाताई जी को आधर पुर्वक नमन करते हुए मेरी वानी को विराम देता हूं बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत आभार आदर्णी प्रधान मंत्री जी का जिनोंने इस समारों में शामिल होने का सभी सम्माने जनों को भी फिर दे से धन्यवाद करता हूं मैं जिनोंने अपना बहुमूल ने समय निकालकर इस समारों की शोभा बढ़ाने के लिए समय निकाला बहुत- झाल